हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। और दोस्तों FACEBOOK अब FACEBOOK नहीं रहा है, FACEBOOK का नाम हो गया है मेटावर्स, ठीक है जी। तो अब FACEBOOK क्यों अपने आप को रीब्रांड करना चाहता है और मेटावर्स के साथ, और ये किस तरीके से काम करेगा, तो थोड़े थोड़ा सा जानते हैं कि बेसिकली मेटावर्स का बेसिकली मतलब क्या होता है। अब देखिए, मेटावर्स का बेसिक मतलब है कि आपका, इसको ग्रीक में क्या कहते हैं, ग्रीक वर्ड में ये बेसिकली ग्रीक वर्ड से लिया गया है और इसका मतलब होता है आफ्टर या बियॉन्ड, ठीक है जी। और FACEBOOK को अब अब सिर्फ हम सिंपली क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं मेटा के तरीके से, ठीक है। अब ये क्या है कि इसके बारे में सब कुछ अपने तरीके से जानते हैं कि एग्जैक्टली किस तरीके से हो रहा है, ठीक है। अब देखिए, आपका जो FACEBOOK है, ठीक है, और मेटावर्स है, उसमें क्या किया कि FACEBOOK ने बोला कि इसको हम रीनेम करके, रीब्रांड करके एक कंपनी का नया एरिया जो है उसको एक्सप्लोर करना चाहते हैं। और ऐसा नहीं है कि मेटा जो है, मेटावर्स जो है फर्स्ट टाइम जो है FACEBOOK यूज़ कर रहा है। अब ये टर्म जो है सबसे पहले नील स्टेफनसन की जो कल्ट शो है, ठीक है जी, स्नो क्रैश 1992 में, उसमें यूज़ किया गया था। अब आपको पता है कि व्हाट्सएप भी आपका FACEBOOK के अंतर्गत आता है, ठीक है, और इंस्टाग्राम भी आता है। तो इसी तरीके से अब ये आपका जो मेटा है उसके अंतर्गत आपके सारे के सारे जो हैं चीज़ें आएंगी। और ये आपका जैसे गूगल है वो अल्फ़ाबेट के अंतर्गत आता है, ठीक है, उसके अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें आती हैं, गूगल एड्स आते हैं, क्लाउड है, यूट्यूब है, एंड्रॉयड है, हार्डवेयर है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, फिर कैलिको नेस्ट, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये किसके अंतर्गत आ गई हैं, अल्फ़ाबेट के अंतर्गत आ गई। तो अब ये क्या है कि बेसिकली एक सारी चीज़ों के अंदर आपने क्या कर दिया हुआ है, मर्ज कर दिया हुआ है, ठीक है। तो this is about this thing, ठीक है। अब आगे चलते हैं कि अब क्या है, what is metaverse. अब देखिए, मेटावर्स एक पैरेलल वर्चुअल वर्ल्ड है जहाँ पे कि यूज़र जो है वो डिफरेंट आइडेंटिटी, पोजीशन या कैरेक्टर्स के साथ कर सकते हैं काम। जैसे अब मैं इसको बहुत ही एग्जांपल आपको देता हूँ, बड़ी, जैसे अगर आपने मूवी देखी होगी एवतार, ठीक है जी, हॉलीवुड की जो मूवी एवतार थी, तो उसमें क्या था, उसमें आपके जो ह्यूमंस थे वो एक सिमुलेटेड चैम्बर में लेट जाते थे, ठीक है जी, और एक उनकी प्रॉपर जो दूसरी बॉडी बनी हुई थी, थी जो जो अवतार्स होते हैं, ठीक है जी, आपको पता है अवतार, अवतार जो है हिंदी वर्ड है, उस पर वो काम करते थे। तो ये टेक्निकली उसी तरीके से है कि इसमें आपका जो है आपके अवतार्स बन जाएंगे, होलोग्राम्स आ जाएंगे, ठीक है जी, वर्चुअल रियलिटी पे काफ़ी ज़्यादा काम होगा। और FACEBOOK के साथ साथ इसमें और भी कंपनीज़ हैं। देखिए आपकी जो एपिक गेम्स है, ठीक है जी, वो जो एक क्रिएटर है हमारे बहुत ऑनलाइन पॉपुलर गेम्स के हैं, उस पर भी काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये उनका भी काम है। अब जो आपकी जो वर्चुअल रियलिटी का क्या सिस्टम होता है कि आपके एक एक बॉक्स लगा होता है, ठीक है, आंखों में आपके, और आपको पूरी तरीके से वर्चुअल रियलिटी होते हैं, ठीक है। हमने थ्री डी मूवीज़ तो देखी हुई है, लेकिन अब five D four D movies करते हुए बेसिकली सारी की सारी चीज़ें ये क्या कर रहे हैं, स्टिमुलेट कर रहे हैं। अब इसका बेसिकली आइडिया कहाँ से आया जो कि मैंने अभी तक समझा है। देखिए हमने देखा कोविड नाइन्टीन की वजह से हम सब लोग अपने घरों में आ गए, ठीक है, और वहाँ से शुरू हुआ वर्क फ्रॉम होम का कल्चर। अब वर्क फ्रॉम होम को आगे साइंटिफिकली किस तरीके से लेके जाना है, तो ये आपके हमारे जितने भी FACEBOOK हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ये आपके एलन मस्क हो गए, जितने भी साइंस टेक्स हैं, ये चाहते हैं कि चलो इसको आगे लेके जाएं ताकि हम घर बैठे बैठे ही वर्चुअल चीज़ों को अच्छे तरीके से कर पाएँ, ठीक है। अब देखिए किस तरीके से काम करेगा ये जो है, वर्चुअली इस पे काम करेगा, जैसे कि आपकी जो और वर्चुअली आपका वर्चुअल आप देख सकते हैं, देखिए आप जो मैं अभी बात कर रहा था इन्होंने पहना हुआ है। अगर आपने वर्चुअल चीज़ों को नहीं एक्सपीरियंस किया तो कभी आप किसी मॉल वगैरह में जाएंगे तो वहाँ पे देखेंगे कि वहाँ पे होती हैं टेस्टिंग। जैसे मैं चंडीगढ़ में तो एक बार we are Chandi we are mall में गया था तो वहाँ पे ये चीज़ थी, ठीक है। तो आप जो वर्चुअल रियलिटी को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। साथ में क्या है कि अब देखिए इसमें आपका जो FACEBOOK है वो मेटावर्स को किस तरीके से प्लान करने वाला है कि देखिए अब ये है कि मेटावर्स को ये अपनी XR program and research fund के साथ साथ दो ईयर पे काम करेगा और इसमें 50 मिलियन डॉलर्स जो हैं, 50 मिलियन डॉलर्स जो है इस रिसर्च प्रोजेक्ट पे चलेंगे, ठीक है जी। और ये किसके साथ, इंडस्ट्री, सिविल राइट ग्रुप्स और गवर्नमेंट और नॉन प्रॉफिट एकेडमिक इंस्टीट्यूशन के साथ साथ काम करेंगे, ठीक है जी। और कंपनी जो कहती है कि इससे कि काफ़ी ज़्यादा एक रेवोल्यूशनरी चीज़ें आएंगी, तो अगले 10 से 15 साल में आप घर बैठे ही सारी की सारी चीज़ें कर सकते हैं और इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो क्या ये एक फिक्शन की तरह लग रहा है कि ये एक्चुअल में रियलिटी होने वाली है? वो तो आपको देख ही सकते हैं कि वर्चुअल रियलिटी एक हम सोचते थे कि नहीं है, बट अब वो होता जा रहा है। हम थ्री डी से टू डी, टू डी से थ्री डी से लेके फाइव डी, सिक्स डी कौन कौन से डायमेंशन पे पहुंच गए हुए हैं। तो इससे क्या होगा, बेसिकली हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगी, ठीक है। हमें उठ के ऑफिस में नहीं जाना पड़ेगा। वर्क फ्रॉम होम का कल्चर जो है, वर्क फ्रॉम होम का कल्चर जो है अब ज़्यादा ल्यूसिड हो जाएगा और इसकी वजह से हम और आगे अपनी चीज़ें देखेंगे, मतलब हम we are heading towards new generation. तो इसी के साथ आज का जो लेक्चर है वो ख़त्म हुआ, ठीक है दोस्तों। आ, मिलते हैं आपके साथ अलग न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार, बाय बाय।